आज के इस वीडियो में मैं एक केस स्टडी लेके आया हूँ। केस स्टडी क्या है देखिए आप, एक केस है LA-G07FP का बोर्ड आया है, plug in not charging. मतलब केस क्या है आपका, plug in not charging का। तो यहाँ पर देखिए बैटरी चेंज करके देख लिया, बैटरी चेंज करके देख लिया, फिर भी प्रॉब्लम क्या आ रहा था, plug in not charging. Plug in not charging का मतलब हो गया कि जो यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो बैटरी का यहाँ पर आइकॉन आ रहा है, इस पर जब जाते हैं हम तो यहाँ पे जैसे अभी हंड्रेड परसेंट चार्ज है तो हंड्रेड परसेंट का ऑप्शन आ रहा है। But plug in not charging का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे प्लग इन का तो ये जो देख रहे हैं एडेप्टर का सिंबल बना तो आ रहा है, बट चार्जिंग नहीं हो रही है, और इस तरह का यहाँ पर मैसेज भी आ रहा है plug in not charging. तो क्या क्या करके देख लिया गया वो देखिए। चार्जिंग आईसी की रिक्वायरमेंट भी चेक कर लिया हूँ। चार्जिंग आईसी की जो भी रिक्वायरमेंट्स होती है, VCC, AC drive, AC OK, SCL, SDA, regen, ACDT, सब कुछ चेक कर लिया, इवन बायोस भी कर लिया, बट ये केस सॉल्व नहीं हुआ। तो ये बेसिकली प्रॉब्लम क्या है, बैटरी चार्जिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो बैटरी चार्जिंग से रिलेटेड जब प्रॉब्लम्स होती है तो ऐसा नहीं होता है कि एक झटके में हम बोल दें कि आप ये कर लो तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, है ना। कुछ पहले बेसिक फंडे होते हैं वो आप बताने होते हैं, वो करने होते हैं, वो करके देखते हैं। अगर नहीं होता है तो फिर हम इसको प्रॉब्लम्स को पहले समझते हैं, एरिया वाइज समझते हैं, फिर इसका सॉल्यूशंस पे जाते हैं। तो सिंपली यहाँ पर जो बेसिक सॉल्यूशन है इस केस में, अगर आपके पास plug in not charging का केस आ रहा हो तो बेसिक सॉल्यूशन, ज़रूरी नहीं कि ये सॉल्यूशंस जो यहाँ पर मिला वो आपको हर जगह कामयाब हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, डिपेंड करता है board to board, case to case. तो इतना तो पता चल गया कि जो plug in not charging आ रहा है ये प्रॉब्लम किसकी है, बैटरी चार्जिंग सर्किट की प्रॉब्लम है, है ना। बैटरी चार्जिंग सर्किट में किस चीज़ की प्रॉब्लम है वो देखना होता है। तो जनरली कुछ बेसिक सॉल्यूशंस होते हैं, अगर आपके पास भी चार्जिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स आता है तो एक मतलब कहते हैं कि रूटीन टास्क आप ले लो, वो करके हम देखते हैं। जैसे कि H D S L path का रजिस्टर को रिप्लेस करके देखते हैं, बी एस टी पिन का रजिस्टर को एक बार चेक करके देखते हैं कि कहीं इसकी प्रॉब्लम्स तो नहीं है। सी एल आर के जो कंपोनेंट्स है, बहुत सी एल आर के कंपोनेंट्स जो हैं उसको देखते हैं। बहुत सी एल आर कंपोनेंट्स का मतलब क्या हो गया वो भी मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि मैं एक ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे देखिए मतलब क्या हुआ इसका। अब जैसे कि यहाँ पर पहला सॉल्यूशन था बैटरी कनेक्टर के H D S L path के रजिस्टर रिप्लेस करना। तो जैसे कि आपका ये बैटरी का कनेक्टर हो गया, तो बैटरी का कनेक्टर में जो आपका H D S L path होता है, है ना, जनरली आप देखोगे यहाँ पर आपका पॉजिटिव होता है, यहाँ पर मान लीजिए हमारा नेगेटिव है, नेगेटिव के साइड में क्या आ जाता है, बैटरी डिटेक्शन वाला आ जाता है पिन, और उसके बाद जो दो पिन रहती है वो एच डी एस एल की होती है। तो इसमें होता क्या है बेसिकली, कि जब आप इसको ट्रेस करेंगे तो आप पाएंगे कि सबसे पहले तो इस पर आपको एक रजिस्टर यहीं पे लगा हुआ मिलेगा, एक रजिस्टर यहीं पे लगा हुआ मिलेगा H D S L path पे। और इससे जब आगे जाएंगे आप, हो सकता है आपको यहाँ पे डायोड भी मिल जाए, किसी बोर्ड में होता है किसी में नहीं होता, जो कि ग्राउंड हो रहा होता है, ई एस डी डायोड होता है ये। इस तरह करके आपको डायोड भी मिल सकता है यहाँ पर, है ना। फिर जब इसको हम लेकर के आगे बढ़ते हैं तो ये जो पाथ होता है हमारा आयो चिप से कनेक्ट होता है, ये हमारा आयो चिप से कनेक्ट है, यहाँ पर ये आयो चिप से कनेक्ट है, ये हमारा आयो चिप हो गया। और बहुत केस में आप देखोगे जो आपकी चार्जिंग आईसी होती है उसके साथ भी आपका ये पाथ कनेक्ट रहता है इस तरह करके। और यहाँ पर आपका क्या होता है, एक पुल अप रजिस्टर कहाँ मिलेगा, आयो के पास, ये बैटरी कनेक्टर के पास नहीं। बैटरी कनेक्टर के पास जो ये जो रजिस्टर्स देख रहे हैं ये सीरीज का रजिस्टर्स होता है, जो जनरली आपका हंड्रेड ओम के आसपास का होता है, है ना, मतलब लो वैल्यू में रहेगा। और यहाँ पर आपको पुल अप रजिस्टर्स मिलता है, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का पुल अप होता है इसके ऊपर, है ना। तो पहला बेसिक सॉल्यूशंस यही है कि आपने इस रजिस्टर को रिप्लेस करके देखना है। बात आ जाती है फिर रजिस्टर को ढूंढे कैसे, खोजे कैसे। तो अगर डायग्राम है तो डायग्राम से भी खोज सकते हैं, लेकिन डायग्राम में एक दिक्कत ये हो जाती है कि रजिस्टर जो होता है वो जीरो फोर जीरो टू साइज का होता है, तो डायग्राम में जो प्लेसमेंट नंबर दिया है उसके अकॉर्डिंग तो बोर्ड में ढूंढने से रहे। तो दूसरा एक ऑप्शन होता है कि डायग्राम नहीं है हमारे पास तो चलो कोई बात नहीं, बोर्ड व्यू से खोज लेंगे। अगर बोर्ड व्यू है तो बोर्ड व्यू से आप खोज सकते हैं। इस रजिस्टर्स का जो वैल्यू होता है यही आपका टू पॉइंट टू किलो का भी हो सकता है, है ना, जब भी होगा किलो में होता है ये आपका। ये फोर पॉइंट सेवन के का भी हो सकता है, ये आपका एट पॉइंट टू के का भी हो सकता है, है ना। इस तरह करके इसकी वैल्यू आती है, टेन के का भी हो सकता है, मतलब इसी में से कोई ना कोई आपका ये आपका होता है।
पेटीएम पर पंद्रह हजार रुपये प्राप्त हुए।
तो हमने क्या है, पहला सॉल्यूशन यही होता है कि H D S L path के रजिस्टर को रिप्लेस करना, मतलब इस रजिस्टर को आप पहले रिप्लेस करके देख लीजिए। खोजेंगे कैसे, तो खोजने का ट्रिक सिंपल है। अगर आपके पास डायग्राम है तो आप चेक कर लो कि आयो की कौन सी पिन है, ये आयो की कौन सी पिन है। अगर मान लीजिए सपोज मैं बोलता हूँ ये पिन नंबर सिक्सटी सिक्स है और ये पिन नंबर सिक्सटी सेवन है, डायग्राम में तो इतना पता चल ही जाएगा। बस सिक्सटी सिक्स से आप ट्रेस कर लो, सिक्सटी सेवन से ट्रेस कर लो, जो आपको रजिस्टर मिला वो मेरा क्या है, बैटरी का H D S L path का ये पुल अप रजिस्टर होता है, हमने इसको रिप्लेस करके देखना होता है। फिर दूसरी बात आती है बी एस टी पिन का रजिस्टर रिप्लेस करना। बी एस टी पिन का मतलब क्या, तो बी एस टी पिन को भी आप डायग्राम पे जाओगे तो मिल भी जाएगा, वैसे बिना डायग्राम भी इसको खोजा जा सकता है। आपको थोड़ा ट्रेस कर लेना होगा, अगर बोर्ड व्यू डायग्राम नहीं है तो भी आप इस रजिस्टर से इसको ट्रेस करके खोज सकते हो आयो चिप के पास, तो ये मिल जाता है, मतलब बिना बिना डायग्राम का काम है ये। ठीक उसी तरह जो बी एस टी पिन का ये रजिस्टर होता है, तो वो जो होता है बी एस टी पिन का जब भी रजिस्टर मिलेगा, अगर है वो, तो उसका साइज जो होता है थोड़ा बड़ा होता है, वो जीरो सिक्स जीरो थ्री साइज में होता है, है ना। और उस रजिस्टर के साथ आप देखोगे, है ना, जैसे कि इस तरह से आपको रजिस्टर्स आएगा, इस तरह करके रजिस्टर आएगा, है ना। और फिर एक कैपेसिटर्स भी लगा होता है, एक कैपेसिटर भी यहाँ पर लगा होता है, है ना, जो कि हमारा बेसिकली फेज का हो जाता है। तो एक कैपेसिटर एक रजिस्टर देख लेते हैं। बहुत से केस में आपको क्या होता है, यहाँ पर एक डायोड भी मिल जाता है, इस तरह करके एक डायोड भी मिल जाता है। तो इसको भी खोजना आसान होता है, जीरो सिक्स जीरो थ्री साइज का होगा और कहीं ना कहीं वैल्यू लिखी रहती है, तो आइडिया लग जाता है कि हाँ ये किस रजिस्टर की बात हो रही है। और वो सी एल आर के कंपोनेंट का क्या मतलब हुआ, सी एल आर कंपोनेंट आप इस तरह से समझ सकते हो कि जैसे कि हमारा ए सी फेट होता है, आर बी फेट होता है और इसके बाद आपका सी एल आर होता है। एक ये सी एल आर हो गया और फिर दूसरा हम देखेंगे यहाँ पर हमारा चार्जिंग का मॉसफेट्स आता है, है ना, ये दो मॉसफेट्स आते हैं चार्जिंग के, और ये हमारा कॉइल्स आता है, है ना। कॉइल्स के बाद देखेंगे आपको यहाँ पर सी एल आर आता है। तो ये मेरा पहला सी एल आर हो गया, ये मेरा दूसरा सी एल आर हो गया और यहाँ पर चार्जिंग आई सी है। तो आप देखोगे यहाँ पर ये पाथ इस तरह कनेक्टेड है और ये जो कनेक्टेड है ये सी एल आर के साथ, वो आपका क्या होता है, यहाँ पर आपका अक्सर आप देखोगे एक रजिस्टर्स लगा होता है, है ना। तो यहाँ पर हमारे बताने का ये मतलब हुआ कि आप एक बार देख लो इस पाथ में क्या है, यहाँ पर सी एल आर जो है इसको हम एडेप्टर का सी एल आर बोलते हैं और इसको हम बैटरी का सी एल आर बोलते हैं, ये बैटरी सी एल आर बोलते हैं, है ना। तो कहते हैं कि दोनों पाथ्स के लगे कंपोनेंट्स को देख लो। तो अक्सर प्रॉब्लम्स आती है कि जो ये रजिस्टर्स होता है ये लो वैल्यू के रजिस्टर्स होते हैं, कई बार ये हाई वैल्यू हो जाते हैं जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम्स आ जाती है, है ना, plug in not charging की प्रॉब्लम आ जाती है। तो हम कहते हैं कि एक बार इस रजिस्टर को चेक कर लो, अगर कुछ दिख रहा है गड़बड़ तो आप इसको रिप्लेस करके देख लो, है ना, ये देखा जा सकता है। टेस्टिंग के लिए एक बार आप शॉर्ट करके भी देख सकते हो दोनों को, है ना, फिलहाल रिप्लेस करके देख सकते हो। इसी तरह यहाँ पर क्या होते हैं, कैपेसिटर्स होते हैं। कई बार क्या होता है, ये कैपेसिटर लीकेज होने की वजह से भी plug in not charging की प्रॉब्लम आ जाती है। अब जनरली आप देखोगे plug in not charging की प्रॉब्लम अगर डेल का बोर्ड है तो हम कहाँ जाते हैं, पी एस I D में जाते हैं, बट ये क्या है, HP का बोर्ड है। ये जो लिखा है L O G zero seven F P, ये हमारा HP का बोर्ड है, है ना। HP के बोर्ड में तो पी एस I D का कॉन्सेप्ट होता नहीं है, है ना। यहाँ पे एडाप्टर आई डी का कॉन्सेप्ट होता है और एडाप्टर आई डी की दिक्कत होती है तो मोस्टली क्या होता है, बोर्ड आपका ऑन ही नहीं होता। यहाँ पर क्या है, बोर्ड ऑन हो रहा था but plug in not charging था, तो इसीलिए एडाप्टर आईडी की तरफ नहीं जाना होता है, है ना। तो आपको ये देखना, ये देखना, मतलब ये बेसिक फंडा है कि battery C L R connectivity charging I C आपको चेक करना है। अब प्रॉब्लम किससे सॉल्व हुआ वो देखते हैं, प्रॉब्लम किससे सॉल्व हुआ, है ना। तो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हुआ देखते हैं उसको हम। तो यहाँ पर मैं नेक्स्ट जाता हूँ, प्रॉब्लम हमारा यहाँ पर देखिए अब किससे सॉल्व हुआ प्रॉब्लम। आ, हो गया सर, बी एस टी पिन का रजिस्टर चेंज करके देखा, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। मतलब प्रॉब्लम क्या थी, बी एस टी पिन के रजिस्टर्स पे थी। अब यहाँ पर ये नहीं बताया गया कि बी एस टी पिन का रजिस्टर्स का वैल्यू क्या हो गया था, लेकिन बी एस टी पिन का रजिस्टर को रिप्लेस करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, है ना। First time hit and trial method नहीं यूज किया, मतलब जो एक कॉन्सेप्ट था कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग गए तो यहाँ पर केस सॉल्व हो गया।
है ना। तो वही होता है कि पहले प्रॉब्लम को समझना होता है कि जो चार्जिंग को लेके जो प्रॉब्लम आ रहा है वो किस एरिया का प्रॉब्लम होता है। बेसिकली जो हम समझाते हैं कि चार्जिंग को लेके प्रॉब्लम है तो टोटल चार एरिया है, है ना। उस चार एरिया में आप वन बाय वन अगर आप अपने कंपोनेंट्स को चेक करते हुए जाओगे तो आपको पता चल जाता है कि ये प्रॉब्लम किस तरह से आ रही है। इसके रिगार्डिंग एक वीडियोज भी हैं जो कि हम अपने वीडियोज क्लास में भी देते हैं और ऑफलाइन क्लास में भी बताते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है चार्जिंग को लेकर के। तो हमारा प्रॉब्लम यहाँ पर कहाँ सॉल्व हुआ, बी एस टी रजिस्टर। कौन सा रजिस्टर्स होता है मैं आपको बोर्ड पे भी दिखा देता हूँ। जब आप बोर्ड पे जाएंगे, ऐसे बोर्ड मेरे पास पड़ा हुआ है, एग्जैक्ट वही है LA-G07FP। तो देखिए बैटरी का कनेक्टर है, ये आपका बैटरी का कनेक्टर हो गया। और बैटरी का जो कॉइल है वो इधर तो कहीं नहीं दिख रहा है, बैक साइड में होगा। बैक साइड में जाता हूँ, बैक साइड में मैं गया, यहाँ पर battery coil, battery coil back side में, बट मेरे को चार्जिंग आईसी का लग गया। ये आपको देखिए ये चार्जिंग आईसी है। अब आप बोलेंगे मुझे कैसे पता है चार्जिंग आईसी है, तो सिंपल सा है, ये पी यू बी वन, ये जो बी लिखा है ना, बी बी से क्या हो जाता है, बैटरी समझ जाना कि ये बैटरी सेक्शन का आईसी है, तो बैटरी चार्जिंग आईसी हो गई, है ना। वैसे तो यहाँ पर मेंशन नहीं है, मिट गया है, है ना, बट आप स्कीमेटिक से टैली करेंगे ये पी यू बी वन, तो आपको क्या मिलेगा, ये चार्जिंग आईसी के पास ले जाएगा। और इसमें देखिए कैसे समझेंगे, तो जैसा कि मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाया था, ये वो रजिस्टर है, यहाँ पर वो डायोड है और ये कैपेसिटर है। तो इस रजिस्टर को रिप्लेस करने से प्रॉब्लम सॉल्व हुई। अब ये रजिस्टर को हम कैसे समझेंगे, तो जनरली जो मैं चार्जिंग आईसी को देख रहा हूँ यहाँ पर मिटा हुआ है, नहीं पता चल रहा है कि कौन सी चार्जिंग आईसी है, लेकिन फिर भी जितना मेरे को इसको देख के आइडिया लग रहा है ये बी क्यू सीरीज की आईसी है, ये बी क्यू सीरीज की आईसी है। और काउंटिंग इसकी यहाँ से स्टार्ट होती है वन से लेकर के फाइव, यहाँ पर आप टेन पे आएंगे, यहाँ पर इलेवन, यहाँ पर फिफ्टीन। तो ये सिक्सटीन नंबर जो पिन होती है ना, <clears throat> इसके साथ आप देखेंगे सिक्सटीन नंबर पिन के साथ एक डायोड लगा होता है जो कि हमारा यहाँ पर बी एस टी का पिन हो जाता है, ठीक है ना। और इसी के साथ आपका ये फेज पिन के साथ आपको एक रजिस्टर्स लगा होता है, तो इसी को हम बोलते हैं बी एस टी का रजिस्टर, है ना। ये बी एस टी का रजिस्टर्स होता है, इसको रिप्लेस करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो यही एक केस स्टडी था जो कि प्रूवन केस स्टडी है, है ना। यहाँ पर मैं आपको वही बता रहा हूँ जो कि प्रूफ हो चुका है, वही केस स्टडी यहाँ पर दिखा रहा हूँ। हाँ, कंफर्म करना है कि ये मैं सही जा रहा हूँ कि गलत जा रहा हूँ, गलत बता रहा हूँ कि सही बता रहा हूँ। <coughs> तो वो मैं डायग्राम पे भी देख सकता हूँ इसको। देखिए डायग्राम पे आता हूँ मैं, ये यहाँ पे डायग्राम भी रखा हुआ है मेरे पास। चार्जिंग के लिए जाएंगे तो पी यू बी वन था ना, पी यू बी वन, एक सेकेंड देखिए पी यू बी वन है तो देखो डायरेक्ट चार्जिंग आईसी आ गए ना, जैसा कि मैंने आपको बताया ये बी क्यू सीरीज की आईसी है, बी क्यू चौबीस सात सौ पच्चीस। और आप देख सकते हैं ये रजिस्टर की बात हो रही है। ये रजिस्टर में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक इंडिकेशन भी है zero six zero three, that means इसका जो साइज होगा वो थोड़ा बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि इसके ऊपर जो इसकी वैल्यू है ना टू पॉइंट टू, ये मेंशन होती है।
आप ज़्यादातर आप देखेंगे कि जो बी एस टी पिन के साथ जो रजिस्टर्स लगा होता है, ये 16 नंबर आपका रीजन हो जाता है, रीजन के साथ ये डायोड और इसके साथ ये आपका बी एस टी और ये कैपेसिटर आपका क्या होता है, फेज पिन के साथ कनेक्ट होता है। तो जहाँ भी आपको चार्जिंग आईसी ये वाली मिले, आपकी बी क्यू सीरीज की अगर चार्जिंग आईसी आती है, जैसे 25A आ रहा है, है ना, 725 आ रहा है, 735 आ रहा है, 738 आ रहा है, सबका पिन डिटेल्स ऑलमोस्ट सेम ही होता है, है ना। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा कि ये पिन नंबर 17 के साथ आपको एक रजिस्टर लगा होता है, 16 के साथ एक डायोड लगा होता है, सभी में मिलेगा। जितने भी आपको चार्जिंग आईसी है उसके रीजन के साथ आपको एक डायोड मिलेगा और इस डायोड के साथ ही आप देखोगे रजिस्टर्स होता है जो कि जीरो सिक्स जीरो थ्री साइज में होता है और ये 2.2 ओम का नहीं है तो ये डायरेक्ट जंपर होगा, है ना। ये मान सकता हूँ कि किसी किसी बोर्ड में नहीं है, ऐसा होता है, लेकिन जहाँ पर भी है वहाँ पर आपको ज़्यादातर यही दिखेगा जीरो सिक्स जीरो थ्री साइज का रजिस्टर्स है और 2.2 ओम का ये रजिस्टर्स होता है। इसकी अक्सर दिक्कत आती है और दिक्कत आने से आपका प्रॉब्लम फिलहाल जो इस बोर्ड में मिला हमें plug in not charging, plug in not charging का मैसेज आ रहा था, है ना। तो ये प्रॉब्लम्स थी। तो जैसा मुझे इनपुट्स मिला, मैंने अपनी तरफ से कुछ नहीं बोला आपको यहाँ पर, जैसा मुझे यहाँ पर इनपुट्स मिला है उस हिसाब से यहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि ये जो केस था LA-G07FP ये किस तरह सॉल्व हुआ। तो आगे भी इस तरह की केस स्टडी लाते रहूँगा, है ना, जब भी टाइम मिलेगा कि ये चार्जिंग का प्रॉब्लम था, चार्जिंग का प्रॉब्लम में ये बेसिक टेस्टिंग थी, बेसिक टेस्टिंग करी, है ना, तो बेसिक टेस्टिंग में ही केस सॉल्व हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, बेसिक टेस्टिंग में ही केस सॉल्व हो गया। तो बस बेसिक्स का ध्यान रखना होता है कि हमारा चार्जिंग सेक्शन कैसे काम करता है, अगर और चार्जिंग सेक्शंस में किस कंपोनेंट्स का क्या काम है, उसको लेकर के क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है, अगर उतना आपको आइडिया है, उतना आपको मतलब याददाश्त में है वो चीज़ें, तो आप उस केस को सॉल्व कर सकते हो। अदरवाइज आपका चार्जिंग का केस बहुत बड़ा केस माना जाता है कि अगर बैटरी चार्ज नहीं हो रहा है तो जनरली लोग नहीं कर पाते हैं, है ना। तो उसका कारण ये होता है कि बेसिक्स पे नहीं ध्यान देते। अगर बेसिक्स पे ध्यान दे तो चार्जिंग का केस इजीली हो जाता है। बस एक ड्रॉबैक्स होता है कि हमारी बैटरी जो है वो बैटरी आपको ख़राब नहीं होनी चाहिए, है ना। तो बैटरी ख़राब है कि ठीक है, उसको लेकर के भी मार्केट में बहुत सारे टूल आ गए हैं, उस टूल के ज़रिए भी आप पकड़ सकते हैं कि बैटरी आपकी ख़राब है कि नहीं, उसके सेल ख़राब है कि नहीं, है ना। बाद में कि आप बेसिक लेवल पे भी इस केस को सॉल्व किया जा सकता है plug in not charging. तो आगे भी मैं आपको लाऊंगा चार्जिंग रिलेटेड और भी केस स्टडीज हैं हमारे पास जो कि प्रूवन है, और आपको दिखाऊंगा कि आखिरकार क्या करने से केस सॉल्व हुआ है। बाद में कि आप इसका हमेशा याद रखिएगा, ये जो यहाँ पर मैंने ये सॉल्यूशन दिया है आपको, ये चार पॉइंट्स है, ये हमारे चार पॉइंट्स है, है ना। मोस्टली आपकी जो चार्जिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है यहाँ पे सॉल्व हो जाती है। इतना अगर हम करके देखते हैं तो हमारी चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।